जब भी वो पैसा कमाते हैं उनको लगता है बहुत फायदा हुआ, लेकिन एक समय पर वो पैसा गंवा भी देते हैं। ह्यूज प्रॉफिट आप share market में कमा सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप खरीदना एक अच्छा निवेश माना तो जाता है पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है। डे ट्रेडिंग करता है तो बाद में जीरो होकर ही निकलता है। और यही दुर्भाग्यवश सबसे गंभीर बात है उन लोगों के लिए जो This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि share market में निवेश करना मौका है या धोखा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो share market में निवेश नहीं करते उनको ऐसा लगता है कि share market में निवेश करना बहुत रिस्की है और यहाँ पर पैसा डूब जाता है। वहीं कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि अगर हमने share market में निवेश किया ना तो हमारा पैसा तो करोड़ों रुपए बन जाने वाला है जो हमने छोटा सा निवेश किया है। आइए इसी बात को हम समझते हैं और देखते हैं कि share market धोखा है या मौका है। Share market के बहुत बड़े ज्ञाता राकेश झुनझुनवाला जी ने एक बात कही थी। उन्होंने कहा था, मैं दस हज़ार लोगों से मिलता हूं और उनसे पूछता हूं कि आपने पैसा कमाया, तो दस हज़ार के दस हज़ार लोग ये कहते हैं हाँ मैंने share market में बहुत अधिक पैसा कमाया। और आश्चर्य करने वाली बात यह है कि उनमें से नौ हज़ार नौ सौ नब्बे लोग झूठ बोलते हैं। बहुत सारे लोगों ने share market में अपना पैसा केवल गंवाया है, लेकिन अपनी इज्जत को बचाने के लिए वो कहते हैं हमने पैसा बनाया। आज इसी विषय को हम लोग समझने वाले हैं कि लोग share market में invest क्यों करते हैं या क्यों निवेश करने से डरते हैं। उसके पीछे कुछ कारण है। लोग share market में invest करते हैं क्यों? क्योंकि सेविंग बैंक में ना जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वो लो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, और लो रेट ऑफ इंटरेस्ट होने की वजह से आपको लगता है कि पैसा ऐसी जगह लगाया जाए जहां वो मल्टीप्लाई हो जाए, तो लो रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, buying gold is not so profitable. पहले कहा जाता था कि अगर आप सोना खरीद लेते हैं ना तो सोने की कीमत कई गुना बढ़ जाने वाली है, पर अब ऐसा है नहीं। सोना खरीदना एक अच्छा निवेश माना तो जाता है पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है, इसीलिए लोगों का रुझान जो होता है वो share market की तरफ होता है। अगली बात, uncertainty of liquidity in property and high rate of income tax. जो प्रॉपर्टी में निवेश करना है ना वो प्रॉफिटेबल तो है, लेकिन वहां पर सर्टेनिटी नहीं है। मतलब एक तरह से इस बात की कोई गारंटी नहीं कि जब आप चाहें तभी आपकी प्रॉपर्टी एनकैश हो जाएगी। दूसरा, प्रॉपर्टी पर होने वाले कैपिटल गेन पर ना आपको बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है और जनरली थर्टी परसेंट टैक्स स्लैब के अंतर्गत आप आ जाते हैं। इस वजह से भी लोग share market में निवेश करना पसंद करते हैं। अब जब लोग share market में निवेश करना पसंद करते हैं उसके पीछे भी क्या कारण है? उसके पीछे अगला कारण है unlimited growth possibility. Share market में आपको रिटर्न नौ परसेंट, ग्यारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट और कोई सर्टेनिटी नहीं है कि कितना ह्यूज प्रॉफिट आप share market में कमा सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपने किस कंपनी के शेयर किए और कितने टाइम तक रिटेन किए। इसके अलावा एनुअल डिविडेंड इनकम आपको मिलती है। बहुत सारे डिविडेंड पेइंग shares होते हैं जो आपको पर एनम डिविडेंड पे करते हैं, जो एक तरह से आपके लिए एडिशनल इनकम का काम करती है। इसके अलावा नॉमिनल टैक्स होता है जब हम share market से प्रॉफिट ड्राइव करते हैं, चाहे हमने लॉन्ग टर्म में किया हो या शॉर्ट टर्म में किया हो, हमें जो मिलने वाला गेन होता है उस पर रेट ऑफ टैक्स बहुत नॉमिनल होता है, जिसकी वजह से भी लोग टैक्स सेविंग के लिए भी share market में निवेश करते हैं। अब यहाँ पर मैं आपसे एक प्रश्न पूछने वाला हूँ कि जो इन्वेस्टर्स होते हैं ना, वो किस तरह के होते हैं, क्योंकि अगर आप investing शुरू करना चाहते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए इन्वेस्टर होते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स, जो लंबी समय अवधि के लिए, और लंबी समय अवधि मतलब तीन साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, लंबे समय के लिए invest करते हैं। दूसरा शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं, एक महीना, दो महीना, तीन महीने, या बहुत से लोग तो कुछ दिनों के हिसाब से invest करते हैं। और तीसरे होते हैं ट्रेडर्स, जो करते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग, रोज शेयर खरीदते हैं, बेचते हैं, लगातार टीवी के सामने बैठे रहते हैं, B S C N S C का जो एक्सचेंज पर आने वाला रेट होता है shares का वो देखते रहते हैं, और जब भी वो पैसा कमाते हैं उनको लगता है बहुत फायदा हुआ, लेकिन एक समय पर वो पैसा गंवा भी देते हैं। तो आप कौन से इन्वेस्टर बनेंगे, इस बात का निर्णय लेने से पहले ना मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, और वो प्रश्न हर इन्वेस्टर के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, और वो प्रश्न है what return you expect from share market. अगर आप share market में निवेश करें तो आप क्या रेट ऑफ रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं? तीन तरह का मान लेते हैं, भी परसेंटेज में कैलकुलेट नहीं कर रहे, बेस्ट रिटर्न, एवरेज रिटर्न और वर्स्ट रिटर्न। मतलब सबसे हाईएस्ट रिटर्न आपको मिले या एवरेज रिटर्न मिले जो जनरली मिलता है लोगों को, या आप वर्स्ट रिटर्न की सिचुएशन पर फोकस करना चाहेंगे। एक सेकंड का पॉज लें और सोचें कि इनमें से कौन सा रिटर्न आप एक्सपेक्ट करते हैं, बेस्ट, एवरेज या वर्स्ट। 99.9% लोग जो है ना वो कहेंगे कि मुझे बेस्ट रिटर्न मिलना चाहिए। बहुत कम ऐसे लोग हैं जो एवरेज रिटर्न लेना चाहते हैं। हर आदमी ये चाहता है कि मुझे बेस्ट रिटर्न मिले, और वर्स्ट रिटर्न तो कोई लेना ही नहीं चाहता। कोई चाहता ही नहीं है कि सबसे घटिया रिटर्न मुझे मिले। और यही दुर्भाग्यवश सबसे गंभीर बात है उन लोगों के लिए जो बिगनर इन्वेस्टर्स हैं। जब वो अपना पैसा निवेश करते हैं ना तो उनको लगता है कि बेस्ट रिटर्न पर मुझे काम करना है। बेस्ट, एवरेज और वर्स्ट रिटर्न है क्या, इस बात को भी समझ लेते हैं। तो दुनिया की जो सबसे बड़ी मिस्टेक है ना वो यही है कि हम बेस्ट रिटर्न चाहते हैं या एवरेज चाहते हैं, वर्स्ट रिटर्न हम नहीं चाहते। लेकिन वर्स्ट टू वर्स्ट सिचुएशन क्या हो सकती है, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। अगर आप नाइनटीन नाइनटी, 1986 से आज तक का आप चार्ट देखेंगे ना, तो आप देखेंगे कि share market में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहा है, और वो फ्लक्चुएशन बहुत तेज़ी से बढ़ता है, घटता है, बढ़ता है, घटता है, बढ़ता है, घटता है, बढ़ता है, घटता है, और यहाँ आ जाते हैं। आइए मैं इसको एक चार्ट के माध्यम से बताता हूँ कि किस तरह से हम ये डिसाइड करते हैं या कैसे हमने invest किया तो बाद में हमारा डिसीजन वर्स्ट या बेस्ट हो गया। Share market 1981 में जब शुरू हुई तो आपने यहाँ invest करना शुरू किया, मार्केट अप गई, फिर डाउन आई, फिर अप गई, फिर डाउन आई, फिर अप गई, फिर डाउन आई, अप डाउन लगातार चलता रहा, up and down, up and down, up and down, ऐसे चलता रहा, और आज मार्केट यहाँ पर ट्रेंड करती है। मान लो 2022 की मैं बात कर रहा हूँ, है ना। आपने देखा कि मैंने बेस्ट अपॉर्चुनिटी में ही invest किया, मतलब जब share market बहुत डाउन थी तब आपने invest किया, जब share market बहुत डाउन थी तब आपने invest किया, जब बहुत डाउन थी तब आपने invest किया, तब आपने invest किया, तो ये आपके लिए बेस्ट है। मतलब आपने सबसे कम रेट पर शेयर खरीदा और जैसे आपने शेयर खरीदा वो टॉप पर चला गया, फिर आपने सबसे कम रेट पर खरीदा और भविष्य में भी वो टॉप पर जाने की संभावना, ये मान लेते हैं। या एवरेज क्या है? एवरेज सिचुएशन ये रही होगी कि आपने ना तो आपने वर्स्ट पे किया ना आपने बेस्ट पे किया, आपने बीच में किया, आपने एवरेज सिचुएशन पे invest किया, एवरेज पर invest किया, एवरेज पर, एवरेज पर, मतलब हर जगह आपने एवरेज पर invest किया। और वर्स्ट सिचुएशन क्या हो सकती है? जब share market बहुत पीक पर थी, आपको लगा कि अब प्रॉफिट मेरा हो सकता है और उस प्रॉफिट की पॉसिबिलिटी में आपने यहाँ invest कर दिया। हर बार ऐसा ही हुआ, आपने जब invest किया share market नीचे आ गई, आपने invest किया share market नीचे आ गई, आपने invest किया share market नीचे नीचे, और आपके invest करने के बाद share market नीचे आ गई। लेकिन अगर आप सारी चीज़ ध्यान से देखेंगे ना, चाहे आपने बेस्ट अपॉर्चुनिटी में invest किया हो, वर्स्ट में invest किया हो या एवरेज में invest किया हो, हर कंडीशन में आपका पैसा बढ़ता ही जाएगा। ज़रूरत है तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए invest करने की। आइए मैं बताता हूं कि ये परसेंटेज क्या है। बेस्ट परसेंटेज रिटर्न क्या होता है? जब आपको रिटर्न 20 से 32% के आसपास मिलने लग जाए। हर बार आपने देखा होगा कि जब मार्केट बिल्कुल डाउनफॉल पर थी और आपने invest किया तो आपका जो एवरेज रिटर्न आएगा वो 20 से 32% के आसपास आएगा। लेकिन एवरेज इनकम क्या होगी अगर एवरेज हम कैलकुलेट करेंगे 12 से 18 की। और वर्स्ट टू वर्स्ट कैलकुलेशन भी अगर आप कर लेते हैं ना कि आपने सबसे टॉप पर invest किया और मार्केट नीचे आ गई, तब भी आपका रिटर्न 9 से 11% का आने वाला है, जो कि बैंक डिपॉजिट से भी ज़्यादा है। तो ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है हमें ये समझने की कि हमें रेगुलर invest करना चाहिए, मार्केट अप हो या डाउन हो, या आपको लगता है मार्केट एवरेज है, आप लगातार निरंतर जब invest करते रहेंगे तो आपका पैसा बहुत लंबे समय में, 15 साल, 20 साल, 30 साल, जितने लंबे समय के लिए आप invest करेंगे, हर कंडीशन में, वर्स्ट टू वर्स्ट कंडीशन में भी वो आपको एक हाई रिटर्न देने वाला है। ज़रूरत है तो लगातार invest करने की, ना कि इंट्राडे ट्रेड करने की। ट्रेडर क्या करता है, पूरे महीने में अगर 2 दिन ऐसे हुए ना जहां उसको हाईली प्रॉफिट हो गया तो बड़ा खुश होता है, लेकिन एकदम से लॉस हो जाता है, सारा पैसा खत्म हो जाता है। 98% केसेस में जो स्मॉल स्केल इन्वेस्टर होता है, जब वो इंट्राडे ट्रेडिंग करता है तो बाद में जीरो होके ही निकलता है। लेकिन जितने भी लोग लॉन्ग टर्म के लिए invest करते हैं वो हमेशा, चाहे वो वर्स्ट कंडीशन में क्यों ना हो, वो अगर मार्केट में रिटेन रहते हैं तो अच्छा प्रॉफिट जनरेट करते हैं। ज़रूरत है लंबे समय के लिए invest करने की, और ज़रूरत है power of compound interest को समझने की। अगर आप रेगुलर सही तरीके से निवेश करते हैं तो केवल 10,000 भी आपके 6 करोड़ बन सकते हैं। ये एक वीडियो मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर दी है जिसमें power of compound interest के बारे में बताया है। और कहते हैं ना, compound interest जो है वो 8वां अजूबा है। अगर आप सही तरीके से इसको समझ जाते हैं तो लंबे समय के लिए वर्स्ट सिचुएशन में भी invest करते हैं तो भी आप करोड़ों रुपया बना सकते हैं। साथ में आपको ज़रूरत है share market में पैसा ना डूबे, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें ये फार्मूला 50 30 20 का फार्मूला समझना चाहिए। इसके लिए वीडियोस मैंने पूरी सीरीज stock market millionaire की यूट्यूब चैनल पर दी है, उसको आप ज़रूर देखें। और ध्यान रखें कि लॉन्ग टर्म के लिए invest करें, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आप चाहे बेस्ट, चाहे वर्स्ट, चाहे एवरेज, किसी भी कंडीशन में आए, आपका पैसा आगे ही बढ़ने वाला है। कभी पैनिक ना हो। अगर share market डाउन आती है तो कभी भी उससे एग्जिट ना हो, लगातार उसमें बने रहें और sip के माध्यम से, म्यूचुअल फंड्स के माध्यम से, शेयर इक्विटी के माध्यम से लगातार invest करते रहें और आपका इन्वेस्टमेंट एक दिन करोड़ों रुपए बन जाने वाला है। फ्रेंड्स, बिजनेस से रिलेटेड या share market से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके अलावा यदि आपके मन में share market या बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।